दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम सोल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू एक्सरसाइज 5.1 का Class 9 Mathematics NCERT solution कर रहे हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन ले लेते हैं। पहले क्वेश्चन में हमें दिया गया है which of the following statement are true. हमें बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है और कौन सी फॉल्स है, यानी कि सही और गलत बताना है, और उसके लिए हमें रीज़न भी देने हैं कि वो क्यों सही है या क्यों गलत है। तो चलिए पहला क्वेश्चन ले लेते हैं। पहला पार्ट जो है, only one line can pass through a single point. ये कहता है मान लीजिए कोई एक पॉइंट है, जैसे ये पॉइंट ले लेते हैं, यहाँ से सिर्फ एक ही लाइन पास कर सकती है, जैसे मान लीजिए इस तरह से ले लें, तो क्या ऐसा है? नहीं, हम तो यहाँ पर एक और लाइन बना सकते हैं इसी पॉइंट से पास होते हुए, और इसी तरह से एक और लाइन बना सकते हैं इसी पॉइंट से पास होते हुए, इसी तरह से एक और लाइन बना सकते हैं इसी पॉइंट से पास होते हुए। तो यहाँ तो हम काफ़ी सारी इन्फानाइट नंबर ऑफ लाइंस बना सकते हैं। इसका मतलब पहली स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल फॉल्स है, गलत है। जैसा कि हमने एग्जाम्पल देखा कि बहुत सारी लाइन हम यहाँ पर बना सकते हैं। दूसरा, there are infinite number of lines which pass through the two distinct points. ये कहता है कि यहाँ पर इन्फानाइट नंबर ऑफ लाइन है जो जो कि दो पॉइंट से पास हो सकती है। चलिए इसको समझते हैं। मान लीजिए एक पॉइंट हमने यहाँ पर ले लिया, एक पॉइंट हमने यहाँ पर ले लिया, तो ये कहता है कि इन दोनों पॉइंट से, जो कि फर्स्ट और सेकंड पॉइंट है, इन दोनों पॉइंट से infinite number of line pass हो सकती हैं। क्या ऐसा है? चलिए इसको भी करके देखते हैं। यहाँ पर हम एक लाइन लगाते हैं जो इन दोनों पॉइंट से पास हो रही है। अब और कोई लाइन लगा सकते हैं जो इन दोनों पॉइंट से पास हो? बिल्कुल नहीं लगा सकते। तो इसका मतलब ये सेकंड भी हमारा फॉल्स है। यहाँ पर सिर्फ एक लाइन ही है जो इन दोनों पॉइंट से पास कर रही है, फर्स्ट और सेकंड से। तो दो पॉइंट से जो दो हमें स्पेसिफाइड पॉइंट दिए हों तो उनसे सिर्फ एक ही लाइन पास कर सकती है। थर्ड ले लेते हैं। थर्ड पार्ट जो है, a terminated line can be produced indefinitely on both the side. तो ये क्या सही है? तो ये बिल्कुल ट्रू है। ट्रू क्यों है ये जान लेते हैं। अब देखिए, जब भी मान लीजिए आप एक पेपर लीजिए और उसको फोल्ड कीजिए और उसकी एक क्रीज बनाइए, आपको एक इस तरह की लाइन मिलती है, इस तरह की, तो वो पूरे पेपर पे आपको मिलती है। और अगर आप इसकी बात करें, जैसे मान लीजिए ये दो डॉट आपने ले लिए, एक को ए मान लिया, एक को बी मान लिया इसी लाइन के ऊपर, तो ये है क्या? ये सिर्फ एक लाइन का सेगमेंट है, उसका एक पार्ट है। आप जो है इसको इनडेफिनेटली दोनों साइड कितना भी ले, ले जा सकते हैं। यानी कि ए बी जो था एक लाइन का छोटा सा पार्ट था। लाइन हमारी इनडेफिनेट होती है, ये आप कह नहीं सकते कि एंड हो रही है वहां पर। ये सिर्फ आप सेगमेंट की बात करते हैं। जब भी हम किसी, जैसे ए और बी की हमने बात की है, तो एक उसके पार्ट की बात करते हैं। तो इसीलिए terminated line can be produce, जैसे ए बी थी, हम इसको प्रोड्यूस कर सकते हैं इनडेफिनेटली ऑन बोथ साइड।
ये सिर्फ एक पार्ट होता है, तो इसलिए इसको ट्रू हमने लिखा है। फोर्थ पार्ट ले लेते हैं। If two circles are equal तो क्या उनकी रेडियस भी इक्वल होगी? मान लेते हैं एक सर्कल हमने बनाया पाँच सेंटीमीटर की रेडियस का, इतनी ही प्रकार खोलकर हमने दूसरा सर्कल बना दिया। तो आप इनको देखेंगे, अगर ये दोनों सर्फ, जो सर्कल इक्वल हैं तो इसकी भी रेडियस पाँच सेंटीमीटर होगी, इसकी भी पाँच सेंटीमीटर होगी। रेडियस इक्वल होगी तभी तो सर्कल इक्वल होंगे। अगर आप इसकी रेडियस को चेंज कर देंगे, एक की पाँच सेंटीमीटर, एक की छः सेंटीमीटर, तो ये सर्कल इक्वल ही नहीं होंगे। तो इक्वल कब होंगे? जब रेडियस इक्वल होगी। तो बिल्कुल ये यहाँ पर ट्रू है कि अगर सर्कल इक्वल है तो उनकी रेडियस भी इक्वल होगी। नेक्स्ट पार्ट ले लेते हैं। इसके अंदर में क्या दिया गया है इस फिगर में, ये फिगर जो दी गई है A B P Q X Y, हमें ए बी जो है पी क्यू के बराबर दिया गया है, यानी कि ये जो सेगमेंट है इसे भी ये पी से क्यू के बराबर दिया गया है, और पी क्यू जो है एक्स वाई के बराबर दिया गया है, यानी कि ये जो पी क्यू है ये एक्स वाई के बराबर दिया गया है यहाँ पर। तो क्या ए बी जो है एक्स वाई के बराबर होगा, ये हमें बताना है। तो ए बी जो है एक्स वाई के बराबर किस तरह से हम निकाल सकते हैं? अब देखिए ए बी जो है पी क्यू के बराबर है, इसके बराबर पी क्यू जो है एक्स वाई के बराबर है, दूसरा ये तीसरे के बराबर है। तो पहला जो है तीसरे के बराबर हमें बताना है। तो चलिए इसको हम देखते हैं। तो यहाँ पर इसको हम ऐसे समझते हैं कि मान लीजिए एक जो है दो के बराबर है, दो जो है तीन के बराबर है, तो एक और तीन ये भी तो बराबर होंगे। सेम यही है कि एक और दो अगर दो के बराबर है तो दूसरा जो है तीसरे के बराबर है, तो तीसरा तो पहले के बराबर अपने आप ही होगा। तो इस तरह से आप इसको लिख सकते हैं कि अगर जो है इस तरह से इक्वली इक्वलिटी हमें मिले तो हम जो है इस तरह से इसको बराबर लिख सकते हैं। यहाँ पर ऐसा कह सकते हैं कि जो कोई भी चीज़ है अगर वो इक्वल है एक किसी चीज़ के तो आपस में भी तो इक्वल होंगी। मान लीजिए एक स्क्वायर जो है एक ट्रायंगल के इक्वल है, इसका एरिया मान लेते हैं, और एक रेक्टेंगल है तो उसका भी जो है ट्रायंगल के इक्वल एरिया है, तो क्या इन दोनों के एरिया बराबर नहीं होंगे? तो ये चीज़ है इस तरह समझने की कि अगर टू थिंग्स इक्वल हैं और वो दोनों इक्वल चीज़ किसी थर्ड के इक्वल हैं तो थर्ड को आप किसी के भी बराबर लिख सकते हैं, कैसे भी इसको आप समझ सकते हैं। तो ये तो था फर्स्ट क्वेश्चन। तो चलिए सेकंड क्वेश्चन ले लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है, give a definition for each of the following term. हमें बतानी है इनकी डेफिनेशन जो फॉलोइंग टर्म दी गई है। Are there other terms that need to be defined first, क्या कोई और टर्म्स भी हैं जो इनसे पहले हमें जानने की ज़रूरत है? अगर वो हैं तो उनको बताना है। जैसे यहाँ पैरेलल लाइन दी गई है, परपेंडिकुलर लाइन दी गई है, लाइन सेगमेंट दिया गया है, ये सारे दिए गए हैं। तो इनसे पहले हमें क्या जानने की ज़रूरत है? तो यहाँ पर देखिए अगर हम लाइन से पहले पॉइंट की बात करें तो पॉइंट क्या होता है? पॉइंट क्या है कि हम मान लीजिए इस तरह का एक डॉट लगा दें, ये जो डॉट है ये पॉइंट ही है। अब ये जो डॉट होता है, मान लीजिए शीट ऑफ पेपर के ऊपर आप पेंसिल के थ्रू, पेन के थ्रू एक डॉट लगा दें तो वो पॉइंट ही होता है। इसकी कोई भी डायमेंशन नहीं होती, यानी कि आप इसको माप नहीं सकते। आप इसको नो डायमेंशन बोलेंगे, सिर्फ एक पोजीशन को बताता है। जैसे मान लीजिए एक लाइन के ऊपर आप यहाँ पर पॉइंट लगा दें और यहाँ से यहाँ तक का अगर हमें डिस्टेंस देखना हो, यानी कि एक पोजीशन को बताता है। तो ये तो हम समझ गए कि एक स्मॉल डॉट है जिसकी कोई भी डायमेंशन नहीं है। दूसरा, इससे पहले, इन्हीं से पहले हमें लाइन के बारे में भी पता होना चाहिए। लाइन क्या है? लाइन जो है, अगर इसको आप आसानी से समझें, एक थ्रेड लें, एक धागा लें और उसको दोनों तरफ से खींच लें तो वो जो चीज़ बनती है वह एक लाइन बनती है। इसी तरह से एक पेपर लें और पेपर को फोल्ड कर लें, पेपर को फोल्ड कर लें, एक क्रीज आपको बनती दिखती है उसके अंदर। क्रीज जैसे प्रेस करते हैं कपड़ों के ऊपर, एक क्रीज बनती दिखती है, तो वही तो है, वो भी एक लाइन है। तो ये स्ट्रेट लाइन होती है जब आप टू एंड्स को एक सीधी रेखा के अंदर जोड़ देते हैं तो ये लाइन कैसी भी हो सकती है, सीधी भी हो सकती है, इस तरह से भी हो सकती है, इस तरह से भी हो सकती है, किसी भी तरह से हो सकती है। तो सीधी कब होती है, जैसे आपने एक स्केल लिया और एक लाइन लगा दें आप, तो वो जो है एक स्ट्रेट लाइन होती है। और ये जो लाइन होती है हम इसको स्ट्रेट लेते हैं, चाहे किसी भी डायरेक्शन में ले लें, तो वो जो है लाइन एक स्ट्रेट डायरेक्शन में होती है। और आप इसको इनडेफिनेटली दोनों डायरेक्शन में एक्सटेंड कर सकते हैं, जैसा कि हमने पहले पढ़ा, तो ये लाइन होती है। और जो हम बात करते हैं छोटे से पार्ट की, जैसे ये ए बी के पार्ट की बात कर लें, तो ये क्या होता है, ये सिर्फ इसका एक सेगमेंट होता है, इसको हम सेगमेंट बोलते हैं। और अगर हम एक एंड ले लें और इस तरह से एक एरो ले लें, और जैसे मान लीजिए ए है, यहाँ पर पॉइंट बी ले लें, यानी कि एक तरफ तो एंड है, एक एंड पॉइंट है हमारे पास जो कि ए है, और दूसरा पॉइंट है बी, इसको हम रे बोलेंगे। एक तरफ एंड पॉइंट है और दूसरी तरफ जा रही है, रे ए बी बोलेंगे। तो ये भी चीज़ ध्यान रखनी है। एंगल क्या होता है, जब दो रे बनाती हैं, जैसे एक रे ये हो गई, एक रे ये हो गई, इनके बीच का एंगल ये जो होगा, मान लीजिए थीटा एंगल मान लेते हैं, ये जो होगा हमारा एंगल होता है। यानी कि ये जो दो कोलिनियर रेज जो होती हैं, एक कॉमन इनिशियल पॉइंट इनका हो, ये जो पॉइंट है तो कॉमन हो गया इनिशियल पॉइंट जहां से वो निकल रही हैं, तो इन दोनों के बीच का जो एंगल है वो थीटा होगा। इसी तरह से और चीज़ें भी हम इसके अंदर डिस्कस कर सकते हैं। तो ये जो है मेन जो हमारी चीज़ें थी ये हमें पता होनी चाहिए। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि पैरेलल लाइन क्या है और परपेंडिकुलर लाइन है, इन सभी चीज़ों को हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले जो पैरेलल लाइन है वो क्या होती है। पैरेलल लाइन हम उसको कहते हैं, जैसे मान लीजिए एक लाइन आप ये ले लें, एक लाइन आप ये ले लें, ये कहीं पर भी इंटरसेक्ट नहीं करेंगे, तो ये जो है कहीं पर भी इंटरसेक्ट नहीं करेंगे।
तो जैसे कि इनके बीच का जो गैप है वो हमेशा बना रहेगा, आप कितनी भी दूर ले जाएं इसको, तो ये एक तो इंटरसेक्ट नहीं करती और एक ही प्लेन में होती हैं, तो कोप्लेनर आप इनको बोल सकते हैं। कोप्लेनर ये होती हैं और इंटरसेक्ट नहीं करती एक दूसरे को, यानी कि एक दूसरे को काटती नहीं है, कहीं पर भी जाकर ये कट नहीं करेंगी। परपेंडिकुलर लाइंस कौन सी होती हैं अगर दूसरे की बात करें तो अगर मान लीजिए आपके पास दो लाइन है, जैसे एक ये लाइन आप ले लें और एक ये लाइन आप ले लें, अगर दोनों लाइन जो हैं एक ही प्लेन में है तो जैसे कोप्लेनर तो ये होंगी ही, कोप्लेनर यानी कि सेम प्लेन के अंदर हो, एक ही प्लेन के अंदर हो, तो एक ही प्लेन में हो और ये दोनों जो है 90 डिग्री का एंगल बनाएं, इसको आप राइट एंगल भी बोलते हैं, तो ये जो है परपेंडिकुलर लाइन होती हैं। तीसरा लाइन सेगमेंट क्या होता है? लाइन सेगमेंट हमारा पार्ट ऑफ ए लाइन होता है। जैसे मान लीजिए कि ये लाइन है और आपने ये पार्ट दिखाना है ए बी, ए बी जो होगा ये लाइन सेगमेंट होगा। लाइन क्या होती है? इनडेफिनेट, आप इसको दोनों तरफ एक्सटेंड कर सकते हैं, ए से इस लेफ्ट की तरफ, बी से राइट की तरफ, कहीं पर भी। तो ये एक लाइन सेगमेंट है जो ए बी है, बी ए बी आप इसको बोल सकते हैं। तो बी ए बी जो है सेम लाइन सेगमेंट इसमें रहेगा। रेडियस ऑफ ए सर्कल क्या है? रेडियस ऑफ ए सर्कल होती है, जैसे मान लीजिए कोई सर्कल है और उसके सेंटर से इस तक का डिस्टेंस, ये रेडियस होता है, कहीं पर भी आप ले सकते हैं, ये सेम दूरी पर आपको मिलेगा। तो सेंटर से जो ये सर्कल है, आउटर बाउंड्री है सर्कल की, तो वहां तक का डिस्टेंस, ये रेडियस होती है। स्केयर क्या होता है? जब भी आप एक क्वाड्रिलेटरल बनाएं, जैसे कि मान लीजिए चार साइड वाली आपने ये बना ली और उसके जो एंगल हों, ये जो हों 90 डिग्री के हों, ये 90 डिग्री के हों सारे एंगल, यानी कि सेम एंगल हों, और साइड भी, जैसे मान लीजिए दो सेंटीमीटर की है, ये भी दो सेंटीमीटर की होनी चाहिए, ये भी दो सेंटीमीटर की होनी चाहिए और ये भी दो सेंटीमीटर की होनी चाहिए। एज एन एग्जाम्पल लिया है कि सारी साइड जो हैं, चारों साइड जो हैं बराबर होनी चाहिए और एंगल भी इनके बराबर होने चाहिए। तो ये था हमारा सेकंड क्वेश्चन। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।